हेलो स्टूडेंट्स, हम Exampuhr कलम से क्रांति, मैं प्रीति आपका अपने परिवार Exampuhr में स्वागत करती हूँ। Good afternoon, very very good afternoon. बज चुके हैं दोपहर के एक और ठीक एक बजे होती है हमारी कंप्यूटर की क्लास। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को, जो कि शॉर्टकट की के सेकंड पार्ट के साथ होने वाली है। शॉर्टकट की का पहला पार्ट हम लोगों ने कल कर लिया था और आज हम इसके सेकंड पार्ट के बारे में बात करेंगे ना। चलिए जल्दी से भाई एक बार क्लास को लाइक करके शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास में लाइव जुड़ सके। बिल्कुल good afternoon, very very good afternoon सभी को। बिल्कुल क्लास स्टार्ट हो चुकी है, जल्दी से सभी को आ जाना है। और आज हम करने वाले हैं क्या, तो आज हम लोग करेंगे शॉर्टकट कीज का पार्ट सेकंड। बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों को आप देखोगे, बहुत सारे अलग-अलग शॉर्टकट कीज के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे कंट्रोल के फंक्शन की के साथ मिलकर अगर कोई कॉम्बिनेशन बनता है तो उसका काम क्या होता है। ऑल्ट अगर फंक्शन की के साथ मिलकर कॉम्बिनेशन बनाए तो क्या काम करेगी। कंट्रोल और शिफ्ट दोनों मिलकर अगर कॉम्बिनेशन बनाए तो क्या काम करेंगे। ठीक है, बिल्कुल गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। चलो तो शुरू करें क्लास। ओके चलो तो स्टार्ट करते हैं ना। देखो यहाँ पर आप सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, अभी सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी अगर कंट्रोल वाली की के साथ मिलकर कोई फंक्शन की, सारी इंपॉर्टेंट नहीं है, जो जो इंपॉर्टेंट है मैं वही बताने वाली हूँ। कंट्रोल के साथ अगर फंक्शन की को मिलाकर कोई कॉम्बिनेशन तैयार किया जाता है तो उस शॉर्टकट की का काम क्या होगा। ठीक है, बेसिक से कब और किस दिन से शुरू किया है रीजनिंग की क्लास? बेसिक से अभी I think छठी या सातवीं, सातवीं आठवें नंबर की क्लास चल रही है, एक हफ्ता हुआ है। मतलब मैं बताती हूँ कब से स्टार्ट करी थी मैंने, पिछले मंडे से स्टार्ट करी थी। पिछले मंडे में कौन सा दिन होगा? यदि आज क्या है, कितनी तारीख है, दस, यदि आज दस जून को थर्सडे है तो इससे पिछले, मतलब अभी जो गया उससे पिछले वाले मंडे में कौन सा दिन था, तब से स्टार्ट करिए। ठीक है, हाँ एक जून के आसपास से, I think one June, एक जून के आसपास से स्टार्ट करिए मैंने क्लास। चलो अगर मैं कंट्रोल फंक्शन की बात करती हूँ तो यहां पर नोट करना, कंट्रोल के साथ F1, control के साथ F1 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, कंट्रोल के साथ F2 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, कंट्रोल के साथ F5 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है। F4 लिखो पहले, कंट्रोल के साथ F5 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, कंट्रोल के साथ F9 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, और भी हैं, और भी होंगी। कंट्रोल के साथ यहीं पर लिखती या रुको इसको टेबल बना के लिखते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा ना, थोड़ी प्रेजेंटेशन अच्छी हो जाएगी और एक साथ सारी चीज़ें आ जाएंगी। देखो कंट्रोल के साथ F1, control के साथ F2, control के साथ F4, control के साथ F5, control के साथ F9, control के साथ F10 या F11 और 12, तीनों चार चारों चीज़ों को लिख लेना ना। F9 के बाद लिखना है F10 और कंट्रोल के साथ लिखना है यहाँ पर, कंट्रोल के साथ लिखना है आपको यहाँ पर F12। इन सब का इस्तेमाल अलग-अलग तरीके से होता है और कौन-कौन से तरीके से होगा तो वो भी यहाँ पर देखते हुए चलेंगे, ठीक है। चलो, किसी मेन्यू बार को अगर दिखाना है या छुपाना है, किसी मेन्यू बार को अगर हाइड करना है, छुपाना है या दिखाना है, शो करना है, हाइड और शो करने के लिए किसको, मेन्यू बार को। अगर किसी मेन्यू बार को आप हाइड या शो करना चाहते हैं तो उसके लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल के साथ F1। क्या होती है? कंट्रोल के साथ F1। Clear है? अगर आप प्रीव्यू देखना चाहते हो, आपने कोई प्रिंट करवाया, कोई पेज आप कंट्रोल प्लस पी से प्रिंट करवाते हो, प्रिंट करवाने से पहले आप देखना चाहते हो कि प्रिंट करने के बाद वो चित्र या वो पेज कैसा दिखेगा, तो प्रीव्यू के लिए भी यहाँ पर किसके, किसका इस्तेमाल किया जाता है? प्रीव्यू के लिए भी कंट्रोल प्लस एफ टू का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? बिल्कुल नोट कर लेना इसको। अरे ठीक है, चलो क्लियर है। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ कंट्रोल प्लस एफ फोर के बारे में, कंट्रोल प्लस एफ फोर का इस्तेमाल किसके लिए किया जाएगा? Current close window. आपकी जो वर्तमान में विंडो चल रही है, करंट का मतलब होता है वर्तमान, आपकी जो वर्तमान में विंडो ओपन है उस विंडो को बंद करने के लिए, उस विंडो को क्लोज करने के लिए कंट्रोल के साथ एफ फोर का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? कंट्रोल के साथ फाइव का इस्तेमाल किया जाता है वर्तमान वाली स्लाइड से, करंट वाली स्लाइड से, वर्तमान वाली स्लाइड से स्लाइड शो को शुरू करने के लिए। स्लाइड शो पता है ना, एक के बाद एक स्लाइड अपने आप आती रहती है, उसके लिए होता है। कंट्रोल प्लस एफ नाइन इस्तेमाल किया जाता है कर्ली ब्रैकेट को दिखाने के लिए, कर्ली ब्रैकेट के लिए इस्तेमाल करते। देखो एक ये वाला ब्रैकेट होता है, नहीं कर्ली ब्रैकेट होता है ना एक, एक कर्ली ब्रैकेट होता है, उसके लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? कंट्रोल के साथ F9 का। कंट्रोल के साथ F10 का इस्तेमाल किया जाता है मैक्सिमाइज के लिए। कोई भी चीज अगर आप उसको बड़ा करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, चौड़ा करना चाहते हैं, तो मैक्सिमाइज के लिए कंट्रोल के साथ F10 होगा। कंट्रोल के साथ F12 किसी भी डॉक्यूमेंट को खोलने के लिए, to open document, to open document, किसी भी दस्तावेज को खोलने के लिए। और जाहिर सी बात है आप उसी दस्तावेज को खोल पाओगे। बिल्कुल सारी चीजें बताऊंगी एक एक करके, फिक्र मत करो, ज्यादा जल्दबाजी मत करना, नहीं तो चीजें हो जाएंगी गलत। जितना मैं पढ़ा रही हूँ अभी केवल उस पर ध्यान दो। जब मैं पूरी शॉर्टकट कीज बता दूंगी तो बिल्कुल आपके मन में जो भी शॉर्टकट कीज को लेकर दुविधा है वो पूछ सकते हो, ठीक है। आगे चले, नोट करना है नोट कर लो इसको फटाफट से, फिर आगे चलते हैं। बिल्कुल नोट करना है इसको, नोट कर लेना जल्दी से, फिर यहां पर आगे चलेंगे और भी चीजों के बारे में देखेंगे, ठीक है। और भी चीजों के बारे में हम यहां पर बात करेंगे। चलो आगे चले। ओके ओके ओके, तो ये चीज क्लियर हो गई। Control F1, control F2, control F4, control F5, control F9, control F10 और कंट्रोल F12, ये इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताई, ठीक है। बिल्कुल मैं पूरा कोर्स करवाऊंगी रविंद्र जी, आप आराम से देख सकते हो। रीजनिंग की क्लास सुबह आठ बजे होती है। और कैप्शन की की क्या होती है नहीं मानोगे, मैं बोल रही हूँ थोड़ा शांति से पढ़ लो पहले। कैप्शन की शॉर्टकट की क्या होती है लिख लो, ऑल्ट एस और पी होती है, नोट कर लो यहाँ पर। कैप्शन के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? Alt plus S plus P, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट, अब मैं बताती हूं, अगर यही F1, F2, F3 किसके साथ लग जाए, ऑल्ट के साथ लग जाए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। चलो करें इसे। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहां पर लिखना, अगर ये फंक्शन की ऑल्ट के साथ लग जाए, ऑल्ट प्लस फंक्शन की, अगर ऑल्ट के साथ फंक्शन की को लगा दिया जाए तो उनका काम क्या होता है, जो मेजर इंपॉर्टेंट है उनको अभी देखेंगे, ठीक है। ऑल्ट के साथ नोट करना यहाँ पर, क्लियर, ऑल्ट के साथ नोट करना। देखो एक नॉर्मल भी लिख लो और साथ में भी लिख लो, दोनों चीज यहां पर लिख लेना। ऑल्ट के साथ ये केवल नंबर है वन, ऑल्ट के साथ केवल नंबर है टू, ऑल्ट के साथ केवल नंबर है थ्री, ऑल्ट के साथ फंक्शन की है फोर, ऑल्ट के साथ फंक्शन की लिखना है यहां पर फाइव, ऑल्ट के साथ फ़ंक्शन की लिखना है यहाँ पर सेवन, पाँच के बाद लिखना है यहाँ पर सात, उसके बाद यहाँ पर लिखना ऑल्ट के साथ एफ एट, ऑल्ट के साथ एफ टेन और ऑल्ट के साथ एफ ग्यारह। ये टोटल फ़ंक्शन की और नॉर्मल नंबर हैं जो आपसे डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। तो इसके अंदर क्या होगा, कैसे करेंगे बताना है। लाइन स्पेसिंग के लिए अलग अलग होती है, कंट्रोल वन कंट्रोल टू भी होती है लाइन के बीच में जगह छोड़ने के लिए, ठीक है। बिल्कुल आप UP POLICE के लिए क्लास ले सकते हो सुबह की रीजनिंग की जो होती है आठ बजे। अब कॉपी पेस्ट करके कोई भी कमेंट नहीं करेगा, केवल यहाँ पर जो मैं पढ़ा रही हूँ उसे पढ़ना है, ठीक है। बताओ फटाफट से, जिसके बारे में भी जिसको पता है फटाफट से आंसर करना है, यहाँ पर क्या होगा बताइए जल्दी से। बिल्कुल दीपक तिवारी जी, एएसआई में 25 क्वेश्चन आते हैं। एएसआई की अभी मैं संडे में मैराथन लेने वाली हूँ, संडे में एएसआई के क्वेश्चन करवाऊँगी, संडे में आप लोग कर लेना कवर। चलिए आंसर बताना है फटाफट से, क्या होगा इसका आंसर बताना है जल्दी से, एक एक करके इसका क्या हो जाएगा, जल्दी से सभी को यहाँ पर आंसर करने हैं, ठीक है। चलो फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो अगर मैं वन टू थ्री की बात करती हूँ तो ये किसके लिए होता है? ये अंडू टाइपिंग के लिए होता है। कोई चीज चल जो लिखा है उसको छुपा कर टाइप कर दो, अंडू टाइपिंग के लिए होता है। कंट्रोल के साथ ऑल्ट के साथ टू रीडू टाइपिंग के लिए होता है। कोई चीज लिखी थी उसको दोबारा लिखे जाओ लिखे जाओ। ऑल्ट के साथ थ्री प्रीव्यू के लिए होता है। देखो प्रीव्यू के लिए दो बटन पता चल गए, एक कंट्रोल के साथ था प्रीव्यू के लिए, कंट्रोल के साथ एफ टू था, और यहाँ पर ऑल्ट के साथ थ्री है, वो भी प्रीव्यू वाला ही काम करता है। वो भी कौन सा ही काम करता है? प्रीव्यू वाला ही काम करता है। क्लियर? चलो ऑल्ट एफ फोर डेस्कटॉप बता तो रहे हैं आप लोग। चलो वेरी गुड। अगर मैं बात करती हूँ एफ फोर के बारे में तो करंट की विंडो को, करंट के प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए, जो वर्तमान में प्रोग्राम चल रहा है, जो वर्तमान में प्रोग्राम चल रहा है उस प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए या बंद करने के लिए ऑल्ट के साथ एफ फोर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कोई चीज या कोई डेटा चला गया उसको रीस्टोर करने के लिए, कोई डेटा आपका चला गया, डिलीट हो गया, उसको वापस से ले आओ, रिस्टोर करने के लिए ऑल्ट के साथ F5 का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? किसका F5 का इस्तेमाल किया जाता है। आगे चलें, आगे चलते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर F7 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाएगा? स्पेलिंग को चेक करने के लिए। कोई वर्तनी अगर लिखी है उस वर्तनी में कोई त्रुटि तो नहीं है, कोई अगर वर्तनी लिखी है उस वर्तनी में कोई त्रुटि तो नहीं है, उस त्रुटि की जांच करने के लिए ऑल्ट के साथ F7 का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? आगे चलें, आगे चलें। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ F8, तो ये मैक्रो के लिए इस्तेमाल होती है, मैक्रो के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ऑल्ट F10 की मैं बात करती हूँ तो ये मैक्सिमाइज भी करती है चीजों को बढ़ाने के लिए, और साथ ही में इसका काम भी डेटा को रिस्टोर करने के लिए होता है। इसका काम भी डेटा को रिस्टोर करने के लिए होता है। ऑल्ट के साथ F11, अब इसका काम नहीं होता, वरना पहले इसका काम माइक्रोसॉफ्ट के जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में विजुअल बेसिक वाली प्रोग्रामिंग के स्क्रीन को खोलने के लिए किया जाता था। क्वेश्चन आता था वीबी के लिए, वीबी का मतलब विजुअल बेसिक, विजुअल बेसिक के लिए ऑल्ट के साथ F11 का इस्तेमाल होता है। रही बात मैक्रो की, मैक्रो का मतलब क्या होता है? अच्छा, मैक्रो ना एक रिकॉर्डिंग होती है, एक छोटा सा प्रोग्राम रिकॉर्डिंग। मैं जो भी काम कर रही हूँ उस काम को रिकॉर्ड करके रखेगा, वो मैक्रो होता है, ताकि मेरे बाद अगर कोई दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा बंदा आए तो उसको पता चले कि अच्छा ये काम ऐसे किया था इससे पहले जो मैडम रहती थी उन्होंने। मैक्रो प्रॉपरली आपके काम को एक ट्रैक, ट्रैक करती है, ट्रेस करती है। ठीक है, क्लियर है? आगे चलें। ओके क्लियर, आगे चलें हम, हो गया। चलो आज नई नई आपकी शॉर्टकट कीज मिल रही है, इसको जरूर देख लेना, सारी इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। ठीक है, एक दिन देखा था आपने बोला कि सिटी कौन कौन, भाई बाद में एक दूसरे से बात कर लेना। सनी चौधरी जी आपके कमेंट शो हो रहे हैं, इसलिए शांति से केवल पढ़ लो। ये चीजें क्लियर है, ऑल्ट वाली भी। आगे चले, चलो अब मैं यहां पर आपको बताऊंगी अगर कंट्रोल और शिफ्ट के साथ फंक्शन की दी जाती है तो। नेक्स्ट लिखना यहां पर, अगर कंट्रोल और शिफ्ट के साथ फंक्शन की दी जाती है तो उसका क्या काम होता है। कंट्रोल और शिफ्ट के साथ अगर कोई फंक्शन की दी जाती है तो उसका क्या काम होता है या वो किस लिए इस्तेमाल की जाती है। ठीक है, फंक्शन की देख लेना या लेटर देख लेना, फंक्शन की तो मेजरली दो ही है, लेटर देख लेना जो इंपॉर्टेंट होंगी, जो इंपॉर्टेंट है अभी उन्हें बात करेंगे। लेटर मतलब कोई भी अक्षर या कोई भी नंबर, कुछ भी अगर कंट्रोल और शिफ्ट के साथ दिया जाता है तो वो कैसे यूज होगा या कैसे इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? चलो लिखना, सबसे पहले फंक्शन की लिखना, Control plus shift plus F three इसके बाद लिखना control plus shift plus F twelve इसके बाद लिखना यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर लिखेंगे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस, यहाँ पर लिख दो control plus shift plus D, control plus shift plus G, control plus shift plus L, control plus shift plus, ठीक है, लिखा इसे डी जी एल लिखा आप लोगों ने। इसके बाद लिखना, यहाँ पर लिखते हैं, आगे लिख देते हैं control plus shift plus P और इसके बाद control plus shift plus L, नहीं एल हो गया ना, एस लिखो, और इसके बाद लिखना control plus shift plus E S C, escape बोलते हैं इसको। ई एस सी का मतलब होता है एस्केप, बच के बाहर निकल जाना। सिचुएशन में फंस गए हो तो बिल्कुल बाहर आ सकते हो, ठीक है। नावेद खान जी, आप देखो मैं बताती हूँ, चाहे एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हो, एप्लीकेशन पे तो मैं खुद ही प्रोवाइड करवा देती हूँ, और अगर आप पढ़ रहे हो यूट्यूब से तो वहां पर आपको बनाना पड़ता है, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा यहाँ पर, सबके बारे में बताओ, जिसके बारे में पता है फटाफट से। देखो क्या होता है, कंट्रोल शिफ्ट एफ थ्री का इस्तेमाल किया जाता है बुक मार्क के लिए। बुक मार्क के बारे में मैंने आपको कल बताया था। कोई पेज अगर आपको पसंद आ जाता है, कोई अगर वेबसाइट है उसका लिंक आपको पसंद आ जाता है, तो आप उसमें एक बुक मार्क कर देते हो ताकि इन फ्यूचर अगर आपको कभी भी उससे मिलती जुलती डिटेल देखनी हो तो डायरेक्ट बुक मार्क पर जाओ और उस वाले पेज के लिंक को उठाकर देख लो। क्लियर? कंट्रोल शिफ्ट एफ ट्वेल्व का इस्तेमाल किसके लिए होता है? प्रिंट करने के लिए। भाई कोई डेटा अगर आप प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट के साथ साथ इसके द्वारा भी प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। क्या हो सकता है? प्रिंट कर सकते हैं इसको। Control plus shift plus D का इस्तेमाल किया जाता है फॉन्ट के लिए। किसी अक्षर को सुंदर बनाना है, काला गोरा हरा नीला पीला लाल गुलाबी, तो अक्षर के लिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ डी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको काउंट करना है कि कितने शब्द आपने लिखे हैं, उस वर्ड को काउंट करना चाहते हो तो कंट्रोल शिफ्ट और जी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको कोई बुलेटिंग लिस्ट बनानी है, बुलेट लगाने है लिस्ट के अंदर, बुलेटिंग लिस्ट पता है क्या होती है?
बुलेटिंग लिस्ट होती है। सपोज मैंने यहाँ पर ये चीजें लिखी, मैं इसको सेलेक्ट करके बुलेटिंग लिस्ट लगा दूं, मतलब मैं इस पूरे को सेलेक्ट कर लूं और फिर कंट्रोल शिफ्ट एल दबाऊं तो इन सब के आगे ऐसे बुलेट लगकर आ जाएगी, इन सब के आगे ऐसे बुलेट लगकर आ जाएगी। तो ये बुलेटिंग लिस्ट के लिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ एल को लगाया जाता है। आगे चलते हैं, आगे देखोगे पी वाला, ये भी फॉन्ट से ही संबंधित होता है। फॉन्ट का मतलब अक्षर, अक्षर का मतलब लिखावट, लिखावट के लिए सारे ऑप्शंस आपके खुल के आ जाते हैं अगर आप control plus shift plus P करते हो। Control plus shift plus S, ये जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है, जो भी चीजें लिखी हैं, उसके स्टाइल में अगर कोई चेंज करना चाहते हो तो कंट्रोल शिफ्ट और एस का इस्तेमाल किया जाता है। कंट्रोल शिफ्ट और एस का इस्तेमाल किया जाता है। हाँ बिल्कुल सारी चीजें लिखनी पड़ेंगी भाई, क्लियर। कंट्रोल शिफ्ट एस्केप का इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए? Open task bar, task manager लिखो, टास्क मैनेजर को खोलने के लिए। अच्छा अभी टास्क मैनेजर क्या होता है? टास्क मैनेजर होता है अगर आप सपोज अटक गए हो, वैसे कंट्रोल और ये होता है आपका कंट्रोल और डिलीट होता है, ये तीन बटन बोले जाते हैं, ब्रह्मास्त्र बोला जाता है। बट अगर मैं बात करती हूँ टास्क मैनेजर की, भाई अगर आपके स्क्रीन से आप अटक चुके हो, आप आना चाहते हो बिल्कुल बाहर ही, देखना चाहते हो आपके कंप्यूटर में कौन कौन सी चीज खुली हुई है। जैसे अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट और ईएससी करूं, अगर मैं यहां पर कंट्रोल शिफ्ट के साथ ईएससी को प्रेस करती हूं, देखो क्या होगा। तो यहां पर ये टास्क मैनेजर ओपन होकर आ गया, दिख रहा है आपको, प्यारा सा छोटू सा दिख रहा है यहाँ पर जो आया ओपन होकर, ये टास्क मैनेजर खुलकर आया। अभी मेरे सिस्टम में इतनी चीजें बैकग्राउंड में चल रही हैं, Google Chrome, Microsoft Edge, Note, जिसको तो मैं काम ही कर रही हूँ, और सेवन सर्वर, और ये सारी चीजें नोट करके दिखा देगा आपको। अगर खत्म करनी है एंड टास्क कर दो, सब कुछ बंद हो जाएगा अपने आप ही। अगर खत्म नहीं करना है तो हटा दो, ठीक है। टास्क मैनेजर मतलब कितनी चीजें आपके बैकग्राउंड में चल रही हैं, कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप के द्वारा बताया जाता है। क्लियर? आगे चलें, आगे चलें, ओके ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर ये चीज हो गई, चलो आगे देखेंगे, आगे देखेंगे इसके बारे में लिखना है, नोट कर रहे हो कहीं पे तो नोट कर लो और लिख रहे हो तो लिख लो। इन सबको प्रैक्टिकली भी कर कर देखेंगे, फिक्र मत करो भी मैं प्रैक्टिकली करके बताऊंगी। अरे शांत, प्रैक्टिकली करके देखेंगे, पहले अभी इसे नोट करो केवल, ठीक है। आगे चले, आगे चले तो कुछ बच गए उनको एक साथ देखेंगे।
तो यहाँ पर मैंने अभी कंट्रोल शिफ्ट के साथ ये चीजें बताई। अब नेक्स्ट पेज पर करते हैं, आप जो बोलोगे ना उसको फिर हम वो कर देंगे, मतलब प्रैक्टिकली बता दूंगी मैं थोड़ा सा भी शांति से, केवल जो जो चीजें बता रही हूँ उसको नोट करना। नेक्स्ट यहाँ पर लिखो, अगर कंट्रोल ऑल्ट के साथ, अभी मैंने शिफ्ट के साथ बताया था ना, कंट्रोल ऑल्ट के साथ अगर कोई फंक्शन की दी जाए, अगर कंट्रोल ऑल्ट के साथ कोई फंक्शन की जा, की दी जाए, कोई नंबर दिया जाए, कोई लेटर या अक्षर दिया जाए, तो उसका काम क्या होता है। अगर कंट्रोल और ऑल्ट के साथ कोई फंक्शन की दी जाए, कोई लेटर दिया जाए, कोई नंबर दिया जाए, तो उसका काम क्या होता है, नोट करना है यहाँ पर, ठीक है, नोट करना है। सबसे पहले फंक्शन की लिखना, control plus alt plus plus F one. Next लिखना है यहां पर control plus alt plus F two. तीसरा लिखना है यहां पर control plus alt plus F twelve. ये हो जाएंगी फंक्शन की के काम। अगर मैं यहां पर लेटर जोड़ दूं तो लेटर, लेटर के लिए भी लिख सकते हो आप लोग, लेटर के लिए भी लिख सकते हो control plus alt plus E, control plus alt plus O, ये प्लस का साइन है यहां पर, ठीक है। Control alt E, control plus alt plus O, इसके बाद लिखना control plus alt plus T, यहां पर लिख दें control plus alt plus T, इसके बाद लिखना control plus control plus alt plus, ये हो गया ई, ओ हो गया, टी हो गया, टी के बाद लिखना यहां पर वाई, और कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस यहां पर लिखना जेड, हो गए E O T Y Z, ठीक है। चलो अब इनका काम क्या होगा, ये कहां कहां इस्तेमाल किए जाते हैं इसको भी देख लेना। सबसे पहले अगर control plus alt plus F one की मैं बात करती हूं, इसका इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए, इसका इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए, तो इसका इस्तेमाल भी किया जाता है, I think मैंने बता दिया, I think है ना, कंट्रोल के फंक्शन के साथ बताया था। अच्छा अभी नहीं हुआ, मेरे को लग रहा है क्योंकि सेम ही वर्क होगा इसका। चलो कंट्रोल ऑल्ट एफ वन का इस्तेमाल भी किया जाता है किसी भी मेन्यू बार को अगर आप हाइड करना चाहते हो या शो करना चाहते हो, किसी भी मेन्यू बार को हाइड या शो करने के लिए control plus alt plus F one का इस्तेमाल किया जाता है।
F2 का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? किसी भी डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए, टू ओपन डॉक्यूमेंट। बहुत सारी कीज हैं, काम एक ही है। अगर एक काम ना करे, खराब हो गई है तो दूसरे से कर लो। ये डॉक्यूमेंट को क्या लिख दिया मैंने? डॉक्यूमेंट लिख दिया, इसको डॉक्यूमेंट करो, क्या हो जाएगा? ये डॉक्यूमेंट हो जाएगा। कंट्रोल ऑल्ट एफ ट्वेल्व का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? सिस्टम के कंट्रोल पैनल पर जाने के लिए। कंट्रोल पैनल जहां पर सारी जानकारी मिल जाती है। आप बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हो, वॉइस में प्रॉब्लम है तो साउंड में चले जाओ, डिस्प्ले में प्रॉब्लम है तो डिस्प्ले के सेक्शन में चले जाओ, इंटरनेट में प्रॉब्लम है तो नेटवर्किंग के सेक्शन में चले जाओ। तो वो सारी चीजें कंट्रोल पैनल के अंदर ही देखने को मिलती हैं। क्लियर? ई की मैं बात करती हूँ तो ई का इस्तेमाल किया जाता है इस यूरो वाले साइन को बनाने के लिए। ये यूरो वाला साइन नहीं मिलेगा आपको, देख लेना। डॉलर का साइन होता है कंप्यूटर के कीबोर्ड के अंदर, पर यूरो का साइन नहीं होता। यूरो के साइन के लिए ऑल्ट के साथ ई का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप किसी डेटा के आसपास आउटलाइन करना चाहते हो तो आउटलाइनिंग के लिए कंट्रोल ऑल्ट और ओ का इस्तेमाल किया जाता है। कंट्रोल ऑल्ट और ओ का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? आगे चले, आगे चले। कंट्रोल ऑल्ट टी का इस्तेमाल किया जाता है किसके लिए? ट्रेडमार्क को बनाने के लिए। अब ये ट्रेडमार्क क्या होता है? ट्रेडमार्क होता है, ऊपर नहीं लिखा होता, जैसे यहां पर लिखा हो अगड़म बगड़म और ऊपर लिखना हो मुझे टी और एम, ये ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क को बनाने के लिए कंट्रोल ऑल्ट के साथ आप टी को प्रेस करोगे तो ट्रेडमार्क बनेगा। कंट्रोल ऑल्ट वाई के लिए क्या बनता है? Find and replace, find and replace. कोई शब्द ढूंढो और उसे किसी दूसरे शब्द के साथ रिप्लेस कर दो, बदल दो। कंट्रोल ऑल्ट वाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। कंट्रोल ऑल्ट जेड का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी लाइन के, किसी भी लाइन के दो या तीन पोजीशन नीचे जाने के लिए, किसी भी लाइन के दो या तीन पोजीशन नीचे जाने के लिए हम ऑल्ट कंट्रोल और जेड का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर? आगे चलें, चलो बिल्कुल नोट कर लेना, आज सारी कीज नोट कर लो ताकि आगे इन फ्यूचर बहुत बहुत काम आएंगी। इनको नोट कर लेना सारी चीजों को, क्योंकि सबकी सब इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, बिल्कुल। तो क्या करता है, लाइन के बिल्कुल नीचे ले जाता है, तो कर्सर आपका लाइन के बिल्कुल नीचे ही आ जाता है। कर्सर मतलब एरो। क्लियर है चीजें? आगे चलें, नोट किया इसे, फिर आगे चलें और भी चीजों को देखें यहाँ पर और कौन कौन सी चीजें होंगी।
दो चीजें और एक्स्ट्रा उसको जान लेना, दो चीजें और रह गई हमारी भाई। एक रह गया सी, ई हो गया, ओ हो गया, टी वाई जेड हो गया, और एक सी होता है और एक वी भी होता है। लिखना जरा, इसमें दो चीजें और हैं उसको भी नोट कर लो। एक लिखो control plus alt plus C, control plus alt plus C किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो ये इस्तेमाल होता है कॉपीराइट के सिंबल को बनाने के लिए। कॉपीराइट का सिंबल होता है ये छोटू सी, कॉपीराइट का सिंबल होता है ये छोटू सी। एक आपका है control plus alt plus V, कहाँ लिखे, जगह नहीं बची, यहाँ दिख जाएगा। Control plus alt plus V ये पूछा जाता है, पूछे तो खैर सारे ही जाते हैं, इसलिए मैं चुनिंदा ही करवा रही हूँ जो इंपॉर्टेंट है। कंट्रोल ऑल्ट we का इस्तेमाल किया जाता है स्पेशल पेस्ट करने के लिए। केवल आप उसके फॉन्ट के स्टाइल को पेस्ट करते हो, पूरा का पूरा अक्षर पेस्ट नहीं कर देते। जैसे अगर मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल दूं, स्पेशल पेस्ट का मतलब होता है जैसे यहाँ पर मैंने प्रीति कुछ ऐसे डिजाइन में लिखा नहीं, मैंने यहाँ पर अपना नाम लिखा और कुछ प्यारी सी डिजाइन के अंदर, और यहाँ पर मैंने लिखा Exampuhr, यहाँ पर मैंने लिखा Exampuhr. अगर मैं यहाँ पर इस वाले डेटा को सेलेक्ट करती हूँ और यहाँ पर लाकर स्पेशल पेस्ट कर देती हूँ, यहाँ पर लाकर स्पेशल पेस्ट कर देती हूँ जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल ऑल्ट और वी, तो ये प्रीति नहीं लिखेगा, यहाँ पर लाकर ये क्या लिखेगा, यहाँ पर इस Exampuhr को भी इसी डिजाइन के अंदर बदल देगा, इतने प्यारे प्यारे डिजाइन के अंदर ही लिख देगा। ये काम होता है स्पेशल पेस्ट का, केवल डिजाइन उठाता है, अक्षर नहीं, केवल डिजाइन उठाता है, अक्षर नहीं। क्लियर है? आगे चलें। मैम ये सारे क्वेश्चन आ सकते हैं क्या? बिल्कुल आ सकते हैं भाई, हाँ बिल्कुल, फॉर्मेट को पेस्ट करता है, बिल्कुल सही। क्लियर है? ओके, यहाँ बातें बहुत हो रही है भाई, कोई बात मत करो। मोनिका, हितेश, रॉयल, शांत, बिल्कुल क्लियर है। चलो आगे चलें, यहां तक लिख लिया आप लोगों ने। अब नेक्स्ट चीजें देखेंगे यहाँ पर और कौन कौन सी चीज आने वाली है। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर अगर मैं ऑल्ट के साथ कोई की प्रेस करती हूं तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट कीज देखेंगे। अगर ऑल्ट के साथ किसी की को या किसी लेटर को या किसी नंबर को प्रेस किया जाता है तो क्या होगा? ऑल्ट के साथ वाली शॉर्टकट कीज, कैसे आप ऑल्ट के साथ किसी नंबर को या किसी लेटर को प्रेस करते हो तो क्या होगा, उसके बारे में एक बार जान लेते हैं ना। चलो लिखना यहाँ पर, लिखना यहाँ पर ऑल्ट के साथ जब ई को प्रेस करते हैं तो क्या होता है?
ऑल्ट के साथ ई या फिर डब्ल्यू, कुछ भी कर दो, दोनों का एक ही काम है। लिखना यहाँ पर ऑल्ट के साथ जब आर और टी को प्रेस किया जाता है तो क्या होता है? आर और टी को प्रेस किया जाता है तो क्या होता है? इसी में लिखना है, इसी के अंदर लिखना है ऑल्ट के साथ जब आई या फिर ओ या फिर ए या फिर वी इसको प्रेस किया जाता है तो क्या होता है? इसी में नोट करना ऑल्ट के साथ जब एफ को प्रेस किया जाता है तो क्या होता है? इसी में नोट करना जब ऑल्ट के साथ एस को प्रेस किया जाता है तो क्या होता है। ये कुछ अक्षर हैं जो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, क्लियर है। और इसी के अंदर ऑल्ट के साथ एम को भी कर लेना, एस के बाद यहाँ पर लिख लेना। ऑल्ट के साथ जब एम को प्रेस करते हैं तो क्या होता है, और ऑल्ट के साथ जब प्लस और प्लस ही कर देते हैं, प्लस को ही जोड़ देते हैं तो क्या होता है। क्लियर है? करें के करके सबसे पहले ई और डब्ल्यू से आप किसी भी मेन्यू को देख सकते हो, व्यू मेन्यू। किसी भी मेन्यू को देखने के लिए, कमांड को देखने के लिए ई या डब्ल्यू को ऑल्ट के साथ प्रेस करते हैं। किसी भी रिव्यू मेन्यू पे जाने के लिए, रिव्यू मेन्यू पर जाने के लिए कंट्रोल ऑल्ट के साथ आर दबा दो या टी, दोनों दबाओगे एक ही काम होगा। देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, मैं चलो उसके बारे में बताती हूँ लास्ट में, पहले बस केवल इतनी कीज के बारे में जान लेते हैं। आई ओ ए वी से होम मेन्यू पर आप क्लिक करते हो, मतलब आपका अगर माउस खराब हो गया है और आप मेन्यू बार के अलग-अलग कमांड पर क्लिक करना चाहते हैं, व्यू पे जाना है तो ए ई दबाओ ऑल्ट के साथ, रिव्यू पे जाना है तो आर और टी दबा दो, होम पे जाना है तो आई ओ ए या वी इनमें से कोई भी दबा दो। अगर आप एफ को दबाओगे तो फाइल मेन्यू पर जाओगे, का, सारे के सारे मेन्यू बार पर लिखी हुई कमांड पर आपको ले जाएँगे। ऑल्ट के साथ एस को दबाओगे तो रेफरेंस मेन्यू पे जाओगे, अगर किसी चीज के बारे में रेफरेंस वाली चीजें देनी है तो। अभी मैं इसके बारे में बताऊँगी ये होंगी क्या सारी चीजें। अगर आप एम को दबाओगे तो स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स पर जाओगे, कहां पर? स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स पर जाओगे। स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स पर ऑल्ट प्लस एम से जाया जाता है। ये सारे ऑल्टरनेटिव कीज के काम होते हैं। किसके होते हैं? बिल्कुल ऑल्टरनेटिव कीज के काम होते हैं, ठीक है। ऑल्ट प्लस और प्लस को दबाओगे तो इक्वेशन पर जाते हैं। इक्वेशन किस पर जाएँगे? इक्वेशन पे। अब देखो ये होता क्या है, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर मैं यहाँ पर एक विंडो बनाती हूँ, मैंने यहाँ पर एक विंडो बनाई नॉर्मली। सपोज आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन कर रखा है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सबसे ऊपर होता है टाइटल बार, टाइटल बार के नीचे आता है मेन्यू बार। अब इस मेन्यू बार में कमांड होती है, मेन्यू बार में कमांड होती है, फाइल की कमांड होती है, व्यू की कमांड होती है, रिव्यू की कमांड होती है, होम की, होम की खैर इधर आगे आती है। अरे चलो कोई बात नहीं, आगे पीछे हो जाएगा, चलेगा, चलो या फिर इसे कर ही लो ऐसे, ठीक है। फाइल की कमांड होती है, होम की कमांड होती है और रिव्यू की कमांड होती है, व्यू की कमांड होती है, रेफरेंस की कमांड होती है, स्मार्ट आर्ट, मतलब ये सारी कमांड होती है। ऑल्ट का मतलब होता है, ऑल्ट की अगर मैं फुल फॉर्म की बात करती हूँ तो ऑल्ट की को ऑल्टरनेटिव की कहा जाता है, इसको ऑल्टरनेटिव की कहा जाता है, ऑल्टरनेटिव की कहा जाता है। ऑल्टरनेटिव का मतलब अगर माउस खराब हो गया तो वो सारे काम यही करेगा। ऑल्टरनेटिव, माउस से आप एरो को फाइल पर नहीं ले जा सकते, क्लिक नहीं कर सकते, तो फाइल वाले मेन्यू पर जाने के लिए ऑल्ट प्लस एफ को दबाओगे तो ये फाइल वाला मेन्यू खुद खुलकर आ जाएगा, ठीक है। आपको रिव्यू वाले पर जाना है तो ऑल्ट के साथ आर या टी खोलोगे, दबाओगे तो ये रिव्यू वाला मेन्यू अपने आप खुलकर आ जाएगा। तो ये मेन्यू बार को शो करने की शॉर्टकट कीज होती हैं। क्लियर? आगे चलिए, क्लियर है? ओके, बिल्कुल हो जाएगा भाई, ट्रिपल सी भी हो जाएगा, ट्रिपल सी के लिए भी ले सकते हो आप। चलिए क्लियर है, ये लिख रहे हो, नोट कर रहे हो, ऑल्टरनेटिव की, बिल्कुल ठीक है अनु राजपूत जी। अब देखो यहाँ पर नेक्स्ट चलते हैं, ऑल्टरनेटिव की भी हो गई, मोस्टली हमने सारी चीजें कर ली। अब कुछ अलग से कीज है उनको भी नोट कर लेना, कुछ अलग से कीज होंगी उनको भी नोट कर लेना। अच्छा, मैंने कंट्रोल ऑल्ट लिखवाया था आपको, मैंने आपको यहाँ पर कंट्रोल और ऑल्ट के बारे में नोट करवाया था, है ना। कंट्रोल और ऑल्ट लिखवाया था कहीं, ये लिखवाया कंट्रोल ऑल्ट, कितने सारे हो गए आज तो, बहुत सारी कीज हो गई भाई, याद कर लेना इन्हें। कंट्रोल ऑल्ट लिखवाया था, इसमें मैंने सारी कीज के बारे में मोस्टली बता ही दिया। कंट्रोल ऑल्ट के साथ एक और की होती है, अभी याद आया जब हमने पीछे किया। कंट्रोल ऑल्ट के साथ एक एम होती है, एम फॉर मैंगो वाला एम। कंट्रोल ऑल्ट के साथ एक होती है आपकी एम की। इससे क्या होता है, इससे आप किसी भी जो भी लाइन लिख रहे हो या शब्द लिख रहे हो या पैराग्राफ लिख रहे हो, किसी भी लाइन के एकदम लास्ट में कमेंट को ऐड करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। कमेंट को जोड़ने के लिए कंट्रोल ऑल्ट एम का इस्तेमाल होगा। एम फॉर मैंगो, मैंगो खाकर आप कमेंट दोगे कि मैंगो मीठा है, खट्टा है, कड़वा है, कैसा है, है ना। और एक वो एलिप्स वाली भी रह गई भाई, वो एलिप्स वाली भी इसी के अंदर आती है, एक मिनट, हाँ कंट्रोल के अंदर ही आएगी।
कहाँ लिखे भाई, इसके अंदर तो जगह ही नहीं दिख रही, कहीं दिख रही है आपको? नहीं, स्कूल में नहीं करते थे, जब कॉपी के पेज खत्म हो जाते थे बिल्कुल नीचे नीचे लिखते थे। बस एक लास्ट है यहाँ पर लिख लो। कंट्रोल के साथ अगर ऑल्ट को प्रेस करते हैं और यहाँ पर पॉइंट को प्रेस कर देते हैं तो ये एलिप्सिस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एलिप्सिस का मतलब डॉट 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 अपने आप आ जाएगा बनकर। एलिप्सिस के लिए इस्तेमाल होता है कंट्रोल और ऑल्ट के साथ ये पॉइंट वाला चिन्ह या सिंबल। क्लियर है? कैसे याद होंगे ये? हिस्ट्री में इतनी चीजें याद कर लेते हो भाई। मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या क्या किया था, खिलजी ने क्या क्या किया था, नहीं कौन सा वंश आया था गुलाम वंश से पहले, बहुत सारी चीजें करते हैं ना। गुलाम वंश के बाद कौन सा वंश आया था, तैयब वंश के बाद कौन सा वंश आया था, याद भी तो करते हैं, ये सारी चीजें भी तो याद ही करते हो। तो इसमें क्या है, ये तो कुछ भी नहीं, प्रैक्टिकल करोगे हो जाएगा। क्लियर है ये सारी चीजें? तो आज हमने बहुत सारी शॉर्टकट कीज करी, दो तीन और बच रही हैं एक्स्ट्रा, उनको भी मैं करवा दे रही हूँ ताकि कुछ ऐसा ना बचे कि जो मतलब मुझे लगे कि करवाना चाहिए था मैंने नहीं करवाया। एक्स्ट्रा कीज के अंदर केवल दो या तीन है, इसको भी देख लेना। एक आता है अगर आप अपने कंप्यूटर को लॉक करना चाहते हैं तो विंडो के साथ एल वाली की को प्रेस करना, ये लॉक के लिए होता है। एक होता है आपका सर्च, किसी भी फाइल को सर्च करना है तो विंडो वाली क्यू मतलब की के साथ क्यू को प्रेस करना। विंडो वाली की ये वाली होती है, ऐसे बनी होती है कुछ, विंडो वाली की होती है, ठीक है। अगर आपको बोले कंट्रोल पैनल में डायरेक्ट जाना है तो विंडो वाली के साथ कंट्रोल पैनल में डायरेक्ट जाने के लिए विंडो वाली के साथ आई को प्रेस कर सकते हो। क्या क्या पढ़ा? विंडो के एल के साथ आपका जो कंप्यूटर हो जाएगा वो लॉक हो जाएगा। क्यू के साथ आप कोई भी फाइल को सर्च कर सकते हो। एल आई के साथ विंडो प्लस आई, ठीक है, ये हो जाएगा एल के साथ लॉक करने के लिए, क्यू के साथ सर्च फाइल और आई के लिए हो जाएगा कंट्रोल पैनल पर जाने के लिए, कंट्रोल पैनल को ओपन करने के लिए आई हो जाएगा। तो कितनी शॉर्टकट कीज पढ़ ली हमने आज? ठीक है, ये कैसे कैसे कमेंट कर रहे हो भाई, मैं बोल भी नहीं सकती। हाँ जी जी एच जी ऐसे कमेंट मत किया करो। एम एस वर्ड की फाइल को जेपीईजी में कैसे चेंज करते हैं मैम प्लीज बता दीजिए। देखो एक तो जब आप उसको सेव करो तो डायरेक्टली उसके फॉर्मेट में जाकर ही जेपीईजी का ऑप्शन चुन लेना, वो डायरेक्टली वहीं से आपकी चेंज हो जाएगी।
क्लियर है? बिल्कुल। Window plus E my computer, very very good भाई पंकज जी। ऐसे आप अगर इंफॉर्मेटिव चीजें डालोगे ना तो ज्यादा अच्छा लगेगा मुझे देखने में कमेंट। विंडो के साथ ई वाले को प्रेस करोगे तो माई कंप्यूटर वाले ऑप्शन पर पहुंच जाओगे। विंडो की के साथ अगर ई को प्रेस करोगे तो माई कंप्यूटर वाले ऑप्शन पर आप पहुंच जाएंगे। माई कंप्यूटर वाले ऑप्शन पर आप पहुंच जाएंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कीज हैं जो कि आपको याद रखनी है। क्लियर है मैम? क्या ये इनफ होगा ऑफिस में काम के लिए? बहुत ज्यादा इनफ होगा मोहित कुमार जी। आज तो बहुत पढ़ लिया, बहुत अच्छी बात है, तो पढ़ना भी चाहिए था सचिन जी। अनलॉक कैसे होगा कंप्यूटर? अनलॉक कैसे होगा? अगर पासवर्ड डाल रखा है तो अनलॉक करोगे और कैसे होगा? अरे पासवर्ड डाला होगा ना तो पासवर्ड डाल के एंटर दबा देना, अनलॉक हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल। चलो तो ये सारी की सारी चीजें आपको समझ में आई और ये सब चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, इसके अलावा और कोई चारा नहीं है। क्लियर है? चलो आगे चले, बिल्कुल आगे चलते हैं और भी चीजों को यहाँ पर हम देखेंगे। ठीक है, और भी चीजों को अभी हम यहाँ पर देखते हैं, और भी चीजों को यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे कैसे ये हो सकता है। ठीक है, तो ये तो हो गई आपकी कीज, याद रखना ये सारी कीज मैंने बताई। एक बार फटाफट से बस रिवीजन दिखा देती हूँ कितनी चीजें हमें आज याद करनी है। हो सके तो प्रैक्टिकल कर लेना और अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, क्लियर? अब यहां पर अगर मैं बात करती हूं तो कंट्रोल फंक्शन की जितनी होती है इनका काम ये होता है। स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट की भी शॉर्टकट कीज देखो। अगर आप कंप्यूटर पर स्क्रीनशॉट लेते हो ना या लैपटॉप पे स्क्रीनशॉट ले रहे हो, स्क्रीनशॉट की शॉर्टकट की होती है विंडो वाले बटन को प्रेस करो प्लस प्रिंट स्क्रीन कर दो। विंडो वाले बटन को प्रेस करके प्रिंट स्क्रीन कर दो, स्क्रीनशॉट लग जाता है। ये होती है स्क्रीनशॉट की शॉर्टकट की। स्क्रीन को शॉर्ट करने की शॉर्टकट की होती है ना, क्लिक करने की पिक्चर को। कहाँ थे हम? अब मैं यहाँ पर टाइम दे रही हूँ ब्रेक का, एक एक करके सबका स्क्रीनशॉट ले लेना और पढ़ लेना। पॉज करके स्क्रीनशॉट कर सकते हो। कंट्रोल की फंक्शन की ये हो जाएंगी, ऑल्ट की फंक्शन की ये हो जाएंगी, शिफ्ट कंट्रोल की फंक्शन की ये हो जाएंगी, ऑल्ट कंट्रोल और फंक्शन की या नंबर लेटर के साथ ये हो जाएंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सभी के सभी। ऑल्ट के साथ नंबर के लिए अल्टरनेटिव मेन्यू बार पर जाने की शॉर्टकट कीज ये हो जाएंगी, एक्स्ट्रा शॉर्टकट कीज ये हो जाएंगी। क्लियर है सारी चीजें?
चलो नावेद खान जी, मैं कल एक बार आपको ये प्रैक्टिकली करके बता दूंगी, ठीक है। रुको, आज क्या है? आज है थर्सडे, एक मिनट रुकना, ठीक है। आज क्या है? आज थर्सडे। अच्छा एक मिनट के लिए वेट करना। कल की क्लास आप लोगों को पाँच बजे है ना, कल पाँच बजे जितने हरियाणा वाले यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, कल हो जाएगा फ्राइडे। कल मैं फ्राइडे स्पेशल क्लास लेकर आऊंगी आपकी एक बजे। एक बजे कल होने वाली है फ्राइडे की स्पेशल क्लास, ठीक है। साथ ही में अब इसमें करवाऊंगी मैं फ्राइडे स्पेशल में एच टी एम एल चलेगा, कल तो मैं यही करवाऊंगी H T M L, hypertext markup language, ठीक है। और फ्राइडे स्पेशल क्लास होने वाली है एक आपकी शाम को पाँच बजे। फ्राइडे स्पेशल क्लास में एक लूंगी शाम को पाँच बजे। अभी मध्य प्रदेश पे चलती है, एमपी पर आकर देखा करो, एमपी एग्जाम्स बाय एग्जामपुर पर चलती है, एमपी एग्जाम्स बाय एग्जामपुर पर चलती है। तो यहां पर तो शुरू के तीन दिन चला करेगी, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे तक, थर्सडे से लेकर फ्राइडे तक। खैर यहां तो कल चलेगी, आज तो फॉलो नहीं करेगा। फ्राइडे में मतलब कि कल आपकी पांच बजे क्लास चलेगी हरियाणा वाले चैनल पर, Haryana by Exampur, Haryana exams by Exampur, एक चैनल बनाया ना हरियाणा वालों के लिए स्पेशल। यहां पर मैं कल करवाने वाली हूं सी प्लस प्लस, और क्या सी प्लस प्लस होगा उसको आप देखना, ठीक है। चलो तो कल भी बिल्कुल टाइम से आ जाना है आप सभी लोगों को। बिल्कुल इतनी सारी कीज पढ़कर कंफ्यूज हो गए, बहुत सारी चीजें पढ़नी है आपने। कहते हैं ना आपने रास्ता ही ऐसा चुना है जिसमें बहुत सारी चीजों को लांघ कर जाना पड़ेगा। अगर थक गए तो छोड़ देना, थकने का तो जवाब ही नहीं, मतलब सवाल ही नहीं होता भाई, थकोगे क्यों? किसी चीज, कोई मूवी देखते हैं, इंटरेस्टिंग सी मूवी है, सपोज जैसे बाहुबली, कटप्पा ने क्यों मारा बाहुबली को, इतने पागल हो गए थे उसके लिए सब, इतने मीम्स बने थे कि लोग तीन घंटे की मूवी में ऐसे बुत बन के ही खड़े थे, नहीं ढाई तीन घंटे की जितनी भी थी, क्यों नहीं वहां पर बोर हुए, क्यों नहीं थक गए? तो जब आप तीन या ढाई घंटे की मूवी को देख सकते हो, आप मैच को देख सकते हो जो तीन तीन चार चार घंटे चलता है, पूरे दिन चलता है, पांच दिन तक चलता है, तो यहाँ पर पढ़ाई नहीं हो सकती, बहाने छोड़ना, पढ़ लेना। चलो तो क्लास को करते हैं यहाँ पर एंड, मिलते हैं कल अपनी टाइम पर ठीक एक बजे। क्लास अगर अच्छी लगी हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो, तो बिल्कुल एक बार क्लास को लाइक करना, शेयर करना आपके जितने भी सोशल प्लेटफॉर्म्स हैं, और इसको नोट करके नोट्स बनाना और याद कर लेना। आज सारी टोटल याद हो जानी चाहिए आप लोगों को। और आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, एक सेशन आने वाला है आपका इस संडे, इस संडे, ये तो फ्राइडे स्पेशल था, इस संडे आपका एक सेशन आने वाला है, ठीक है। अभी मैं एक पोस्टर दे रही हूँ, है ना, वो सर लगा देंगे, उस पोस्टर को देख लेना आप आराम से।
इस संडे आपका एक स्पेशल सेशन आने वाला है और ये सेशन आपका रहने वाला है तेरह जून तेरह जून रात आठ बजे एक स्पेशल सेशन आप लोगों के लिए आने वाला है। क्लियर? तेरह जून को ग्यारह बजे करण अर्जुन वाला सेशन है, वो आप लोगों को देखना ही है। पांच हजार बुक्स गिव अवे होंगी, दी जाएंगी और भी बहुत चीजें मिलेंगी। और तेरह जून को ही रात आठ बजे आपका एक और प्यारा सा एक नया सेशन आने वाला है, कौन बनेगा Examपुर महारथी, तो बिल्कुल देखना नहीं भूलना उसे, ठीक है। चलो तो इसी साथ करते हैं सेशन को एंड, मिलते हैं कल, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय।